Hello everyone, welcome to O2IASAcademy YouTube channel और हमारी ग्रेट इंडियन थिंकर की सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जिनके बारे में बात करने जा रहे हैं वो एक सिर्फ नाम ही नहीं है, वो एक इंस्पायरेशन है, एक मोटिवेशन है और एक प्रेरणा है हम सभी के लिए, जिन्होंने हमें सिखाया था कि if you have a dream and if you have a goal to achieve, तो तब तक मत रुकना जब तक कि तुम्हारा वो गोल और तुम्हारा वो ड्रीम अचीव नहीं हो जाता है। और जी हाँ दोस्तों, यह है हमारे swami vivekananda जी, जिनका आज भी हम हर साल 12 जनवरी के पास हम एक वह एक इंडियन यूथ डे के फॉर्म में हम इनको सेलिब्रेट भी करते हैं और जिनकी पूरी लाइफ जो है वो इंडिया और इंडिया के लोगों के लिए डेडिकेट रही है। वर्ल्ड जो हमेशा से इंडिया को ये मानता था कि India is a land of the snake charmer, उस वर्ल्ड को इंडिया की सही इंट्रोडक्शन देने वाले थे swami vivekananda, जिन्होंने बताया कि इंडिया जो है it's not a land of superstition but it is the land where one of the most rational and one of the most ancient religious scripture has ever been written, और वो हैं हमारे swami vivekananda जी। तो आज हम swami vivekananda जी के बारे में देखेंगे, इनकी लाइफ का एक स्मॉल बायोग्राफिकल स्केच कि swami vivekananda जी ने अपनी लाइफ को किस तरह से डेडिकेट किया लोग और लोगों के लिए और उनकी प्रॉब्लम्स के लिए। अगर हम स्वामी जी की अर्ली लाइफ की बात करते हैं तो स्वामी जी का जो जन्म था वो 12 जनवरी 1863 में कैलकाटा में हुआ। इनका जो बचपन का नाम था वो नरेंद्र नाथ दत्त था और इनका बर्थ कैलकाटा की एक बहुत मशहूर बंगाली कायस्था फैमिली में हुआ। स्वामी जी के जो फादर थे जिनका नाम था विश्वनाथ दत्त, वो कैलकाटा हाई कोर्ट में एक अटर्नी थे। और जैसा कि एक बच्चे की लाइफ में उनके पेरेंट्स का बहुत इन्फ्लुएंस होता है, ऐसे ही स्वामी जी की जो स्टार्टिंग के लाइफ थी उसमें इनके फादर का एक प्रोग्रेसिव और रैशनल एटीट्यूड जो था वो इनको इनके फादर के साइड से मिला। इनके मदर बहुत ही रिलीजियस नेचर से से थे, जहाँ से स्वामी जी का एक रिलीजियस टेम्परामेंट जो है इसका डिवॉल्व जो है वो डेवलप हुआ। स्वामी जी हमेशा ही अपने शुरू से ही उनका स्पिरिचुअलिटी में बहुत इन्फ्लुएंस, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहता था। इसके लिए बड़ी ही यंग एज में इन्होंने मेडिटेशन जो थी वो करनी स्टार्ट कर दी थी और अक्सर ये शिव जी, राम, सीता और हनुमान जी की मूर्तियों के आगे और इमेजेस के आगे जो थे ये मेडिटेशन किया करते थे। 1871 में स्वामी जी की जो एजुकेशन थी इसकी जो स्टार्टिंग हुई, इन्होंने 7-8 साल की उम्र में ही was joined as a Ishwar Chandra Vidyasagar का मेट्रोपॉलिटन इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन किया और वहाँ से इन्होंने अपना मैट्रिक का एजुकेशन पास किया। Later on he join the Calcutta University, जहाँ से इन्होंने 1884 में अपनी 1884 के अंदर इन्होंने अपनी जो ग्रेजुएशन की जो डिग्री थी वो यहाँ पे हासिल की। अगर हम एज ए स्टूडेंट की बात करते हैं तो स्वामी जी एक बहुत ही एविड रीडर की कैटेगरी में आते थे, जहाँ पे उनकी जो नॉलेज जो थी वो एक दो नहीं बल्कि मल्टीपल सब्जेक्ट्स के अंदर थी। He was a very voracious readers of the different subject, चाहे वो फिलोसफी हो, religion, history, social science, art and literature और along with the various Hindu scriptures there. Swami ji जहाँ पे एजुकेशन और रीडिंग के ऊपर बहुत फोकस करते थे, वहाँ पर वो अपने फिजिकल हेल्थ और फिजिकल एक्सरसाइज को भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे। And that is why he was also trained in Indian classical music और उस समय की जो भी स्पोर्ट्स और एक्टिविटी हुआ करती थी उसमें वो अक्सर पार्टिसिपेट किया करते थे। एक बार कुछ स्टूडेंट जो हैं स्वामी जी के पास जाते हैं और उनको कहते हैं कि स्वामी जी हम गीता और इस तरह के स्क्रिप्चर जो हैं वो लर्न करना चाहते हैं। और तब स्वामी जी ने उनको बोला कि आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं, तो उन्होंने बोला कि we want to realise the God. Then Swami ji told them कि आप ऐसा करो, ये फुटबॉल पड़ी है, आप इसको लेके जाइए और जाके ग्राउंड में पहले इसको खेल के आइए। और उन बहुत एक विग्रस एक्सरसाइज जो थी उन सभी स्टूडेंट्स जो भी वहाँ पे लड़के आए उनसे स्वामी जी ने वहाँ पे करवाई। और उतनी विग्रस एक्सरसाइज करने के बाद they were all feeling a very sense of happiness there. तो तब स्वामी जी ने उनको पूछा कि आप कैसा फील कर रहे हैं, तो उन्होंने बोला कि we are feeling as we have realise the God. So that is why Swami ji physical exercise के ऊपर बहुत फोकस देते थे और अक्सर यूथ को वो मोटिवेट किया करते थे कि तुम्हारी जो नर्व्स हैं वो स्टील की होनी चाहिए और तुम्हारा जो हौसला है, जो तुम्हारा कॉन्फिडेंस है वो इतना होना चाहिए कि तुम पहाड़ों को भी जो है चीर के नदियाँ पार कर सको। सो इसी सोच के साथ जो स्वामी जी थे उन्होंने हमेशा अपने डिसिपल हों या आम लोगों हों उनको हमेशा मोटिवेट जो है वो यहाँ पे करते रहे हैं। स्वामी जी ने वेस्टर्न लॉजिक, वेस्टर्न फिलॉसफी और यूरोपियन हिस्ट्री को भी बहुत बारीकी से पढ़ा ताकि ये जान सकें कि वेस्ट और ईस्ट के अंदर जो मेजर इश्यूज या डिफरेंस हैं वो कैसे हैं और कहाँ पे हैं। अगर स्पिरिचुअल वर्ल्ड की बात की जाए, क्योंकि स्वामी जी एक बहुत मेजर स्पिरिचुअल जर्नी में यहाँ पे आते हैं, तो इनकी जो स्टार्टिंग होती है 1880 में, उस समय स्वामी जी, क्योंकि इनको स्टार्टिंग नाम नरेंद्र था, तो नरेंद्र जो थे इन्होंने केशव चंद्र सेन की नव विधान जो सभा थी उसको ज्वाइन किया, which was a part of the Brahmo Samaj, और बाद से ये अलग हो गए थे, तो इसलिए केशव चंद्र सेन ने अपनी अलग सभा बनाई थी, इसको ज्वाइन किया। नव विधानसभा के साथ साथ he was also a member of the Sadharan Brahmo Samaj, जो कि एक ब्रह्मो समाज का ही एक ऑफशूट थी, और केशव चंद्र सेन का एक ग्रुप था बैंड ऑफ होप, इसके भी मेंबर थे। सो स्वामी जी की जो स्टार्टिंग की, अगर हम स्पिरिचुअलिटी या इन सब चीज़ों की बात करें तो जो स्टार्टिंग थी वो यहाँ से होती है जब वो ग्रेट फिलोसफर और उस समय के जो ग्रेट मेंबर थे इस ऑर्गेनाइजेशंस के, इनके साथ मिलते हैं और डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर उनकी डिस्कशन वहाँ पे होती है। लेकिन स्वामी जी के अंदर हमेशा ही एक चीज़, हमेशा ही बड़े इंक्विस्टिक रहते थे। He want to know what is God, कि गॉड है क्या। और इसके लिए अक्सर वो जो जिससे भी मिलते थे, चाहे वो उनके दोस्त थे, चाहे वो कोई भी योगी थे या कोई भी रिलीजियस टीचर थे, तो अक्सर उनसे ये सवाल किया करते थे कि गॉड कौन है, क्या आपने कभी गॉड को देखा है। और बहुत सारे आंसर उनको मिलते भी थे, हर कोई अपने तरीके से उनको बताने की कोशिश भी करता था, लेकिन स्वामी जी इस चीज़ से कभी सेटिस्फाई नहीं होते थे। उनका यही सवाल उनका यही सवाल कि क्या आपने गॉड को देखा है, finally take him into the lap of Swami Ramakrishna. वो रामाकृष्ण के साथ मिलते हैं और रामाकृष्ण से मिलते ही वो भी यही पहला सवाल उनसे करते हैं कि क्या आपने गॉड देखा है। तो रामाकृष्ण जी ने उनको कहा कि हाँ, मैंने गॉड को देखा है और बिल्कुल वैसे ही देखा है जैसे कि आज मैं तुम्हें यहाँ पे देख रहा हूँ। स्वामी जी की ये मुलाकात रामकृष्ण परमहंसा जी के साथ काली टेम्पल जो था दक्षिण ईश्वर दक्षिण ईश्वर का कैलकाटा में 1881 में हुई। और ये वो मोमेंट थी, ये मौका था जहाँ पे स्वामी जी की जो लाइफ थी वो एक तरह से बिल्कुल 360 डिग्री में यहाँ पे जो है टर्न होती है। अपने फ्यू क्वेश्चंस के बाद जब उनकी सारी जिज्ञासा शांत होगी तो यहाँ पे स्वामी जी ने अपने आप को रामाकृष्ण परमहंसा के पास सरेंडर कर दिया और ये उनके सबसे चहेते एक डिसिपल में से यहाँ पे बने और उनकी गाइडेंस के नीचे इन्होंने अध्यात्म की तरफ जो था अपना कदम बढ़ाया। यहाँ पे रामाकृष्ण परमहंस जी की डेथ 1886 में हो गई थी और उनकी डेथ के बाद क्योंकि स्वामी नरेंद्र जी और स्वामी जी उनके सबसे फेवरेट डिसिपल थे, तो इन्होंने एक अपना एक अपना मिशन जो था वो लिया कि to spread the ideology of the Hinduism and the basic scriptures to all over the world. तो इन्होंने इसके लिए इसको uh, स्वामी जी की जो सोच थी, जो उनकी आइडियोलॉजी थी, उनको different corner of the world में ले जाने के लिए इसको यहाँ पे सोचा उन्होंने, और जिसके लिए इन्होंने एक ग्रुप बनाया जिसको कि रामाकृष्ण ऑर्डर कहा जाता था, ताकि जो उनकी सोच है उनको देश के और बाकी जगह पे हर कॉर्नर में लेके जाया जा सके। यहाँ से ही स्वामी जी की एक जर्नी स्टार्ट होती है। He went for at least five year, ये डिफरेंट डिफरेंट एरिया में एज ए ट्रेवल करते हैं। 1888 में नरेंद्र जो हैं वो मोनेस्ट्री को छोड़ देते हैं एंड एज ए परिव्रजक। परिव्रजक जो है वो एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब होता है a Hindu religious life of a wandering monk, जहाँ पे पर्सन जो है एक वेंडरिंग मॉन्क की तरह अपनी लाइफ स्पेंड करता है। और जब उन्होंने मोनेस्ट्री को छोड़ा तो अपने साथ वो क्या लेके गए, एक उनके पास एक उनका वाटर पॉट था, कमंडालू, थोड़ा सा स्टफ और उनकी दो फेवरेट बुक्स उनके साथ थी। वन वाज भगवत गीता और दूसरी बुक का नाम था इमिटेशन ऑफ द क्राइस्ट। इन पाँच सालों के अंदर अ, Swami ji different different area पे इंडिया में गए, हर कॉर्नर पे गए और अलग-अलग लोगों के साथ मिला और उनसे रिलीजन, सोशल, कल्चरल हर एस्पेक्ट की डिस्कशन और डिबेट जो थी उनकी हुई, जिससे उनको काफ़ी नॉलेज भी मिला। और इन्हीं जर्नी के अंदर स्वामी जी ने देखा कि देश के अंदर जो पॉवर्टी, लोगों की तकलीफ़ें, उनको भी देखा और उनके लिए उन्होंने यहाँ पे उनके लिए एक सिंपथी भी जनरेट हुई कि इन हम हमें अपने लोगों के लिए जो है वो कुछ जो है वो करना चाहिए ताकि इनकी जो पॉवर्टी या इनकी तकलीफ़ें हैं उनको यहाँ पे दूर किया जाए। और इन्हीं ट्रैवल को करते करते स्वामी जी कन्याकुमारी पहुँचते हैं। कन्याकुमारी के जब वो सी के सामने खड़ते हैं तो तब एक बहुत बड़ी रॉक उन्हें दूर नज़र आती है। और स्वामी जी ने यही कहा था कि अगर आपका निष्ठा, तो अगर आपकी, अ, सोच है वो बहुत पक्की हो तो फिर कोई भी मुश्किल, कोई भी तकलीफ़ जो है वो आपका जो रास्ते का पत्थर नहीं बन सकती, आप हर मुश्किलों को पार कर सकते हैं। Swami ji made up a mind to reach that rock और ये अकेले ही उसको पूरा समुंदर को, क्योंकि किसी नौ को जो वहाँ पे फिश फॉक थे उन्होंने जाने से मना कर दिया क्योंकि थोड़ा वेदर कुछ इस तरह का नहीं था, तो स्वामी जी ने अकेले ही समुंदर में जंप किया और तैरते हुए उस रॉक पे पहुँच गए और वहाँ पे जाके इन्होंने वहाँ पे जाके मेडिटेशन किया और कहते हैं कि यहीं पे ही उन्हें he got the enlightenment and that final vision. और जब जाके इनको पता चला कि मेरी लाइफ का आगे मिशन क्या है, और इनका लाइफ का मिशन था to introduce to the world that what is India and what is Hinduism. इकतीस मई 1893 को ये बॉम्बे से शिकागो की तरफ निकलते हैं और यहीं पर ही इनका नाम जो है वो नरेंद्र नाथ से विवेकानंद में जो है वो चेंज होता है। और ये एडवाइस इनको दिया था महाराजा ऑफ खेतरी स्टेट अजीत सिंह, उनके कहने के ऊपर ही पहले इनको सच्चिदानंद जी भी कहा जाता था, तो इन्होंने एक विवेकानंद जो टाइटल जो था नाम के साथ यहाँ पे अटैच किया और यहाँ से swami vivekananda जी जो थे वो नरेंद्र नाथ से swami vivekananda जी बनते हैं and he move toward US at that time. US पहुँचने के लिए he went through different area, China, Japan, Canada से होते हुए फाइनली ये शिकागो में यूनाइटेड स्टेट वहाँ पे पहुँचते हैं, जहाँ पे उस समय पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन जो थी वो हो रही थी, जहाँ पे दुनिया भर के जो रिलीजियस हेड थे वो वहाँ पे पहुँचे हुए थे on the religious discussion at that time. उस पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन के अंदर स्वामी जी ने जब वहाँ पे, अ, कुछ, अ, स्पीक करने के लिए इन्होंने यहाँ पे वहाँ पे परमिशन मांगी, तो वहाँ पे जो ऑर्गेनाइज़र थे they were not very much, very much interested to give the time to Swami ji की उन्हें लगता था कि he is coming from a land which is a India, that is a land of the ignorance. लेकिन तब जब स्वामी जी को थोड़ा मौका दिया गया तो स्वामी जी ने जब अपनी स्पीच स्टार्ट की with the wording of sisters and brothers of America, कहते हैं कि पूरा हॉल जो था वो ताड़ियों के साथ दो मिनट के लिए गूंजता रहा और पूरे का पूरे हॉल के लोगों ने खड़े होके उस स्वामी जी का जो था उस स्टेज के ऊपर वेलकम किया। ये दो मिनट का टाइम कब घंटों में बदल गया ये पता ही नहीं चला, क्योंकि स्वामी जी ने जब वहाँ पे स्पीच दिया और जब वर्ल्ड को बताया कि what is India, what is Hinduism and what is the Hindu philosophy, तो पूरा जो पूरी दुनिया थी वो एक तरह से देखती ही रह गई। और ये वो टाइम था जब वाकई में इंडिया का वो जो हमारा एक स्पिरिचुअल पार्ट था वो वर्ल्ड के सामने वहाँ पे लाया गया, क्योंकि पहले तो लोग यही मानते थे कि India is a land of the ignorance here. और इस पार्लियामेंट के एंड होते होते जो स्वामी जी थे वो अब अमेरिका में एक बहुत ही नॉन फिगर जो थे वहाँ पे बन चुके थे, और जिसके लिए स्वामी जी ने अगले दो साल में अमेरिका के डिफरेंट डिफरेंट एरिया में जाके वहाँ पे स्पीचेस भी किया। इन्होंने वहाँ पे एक सोसाइटी भी बनाई, that is Vedanta Society of New York in 1894 here. और ड्यूरिंग दिस टाइम ये इंग्लैंड भी दो बार गए, दो बार इंग्लैंड गए, एक बार 1895 में और एक बार 1896 के अंदर गए। और ये ज़्यादातर डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर इस टाइम पे लेक्चर किया करते थे। 1895 में ही met with Margaret Elizabeth Noble, जो एक आयरिश वुमेन थी और जिन्होंने स्वामी जी के एंड टाइम तक जो उनके साथ रहीं और जो बाद में बिकम पॉपुलर और famous with the name of Sister Nivedita. Sister Nivedita ji की अगर हम कंट्रीब्यूशन देखें तो स्वामी जी के जितनी भी स्पीचेस थी उनको रिकॉर्ड करना और उनको बुकिश वर्ल्ड में लेके आने में सिस्टर निवेदिता जी का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। जब स्वामी जी अपने सेकंड टाइम पे यूके गए इन द मई 1896 के अंदर, तो तब स्वामी जी की मुलाकात मैक्स मुलर के साथ होती है। ये मैक्स मुलर वो प्रोफेसर होते हैं जिन्होंने इंडो इंडियन और indian history के ऊपर बहुत बड़ा रिसर्च वर्क लिखा होता है, और यही मैक्स मुलर जो हैं वो रामकृष्ण परमहंस जी की पहली बायोग्राफी उस समय वेस्ट में लिखते हैं। ड्यूरिंग दिस टाइम 1896 में स्वामी जी एक बुक पब्लिश करते हैं, दैट इज़ राज योगा, जो कि एक इंस्टेंट हिट होती है और वेस्ट के अंदर वेस्ट को योगा के को योगा को जो है इंट्रोड्यूस किया जाता है। और अगर हम आज की हम देखते हैं कि आज की अगर हम योग की पॉपुलैरिटी देखते हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड में, तो उस पॉपुलैरिटी की जो स्टार्टिंग थी वो swami vivekananda ने की थी, जहाँ पे लोगों को योग और योग जो नॉलेज है इसके बारे में उन्होंने यहाँ पे बताया। इसके बाद स्वामी जी 16 दिसंबर 1896 को इंग्लैंड से वापस इंडिया में आते हैं और इनके साथ होते हैं इनके कुछ डिसिपल जैसे कि captain and Mrs Sevier, J J Goodwin and बाद में सिस्टर निवेदिता भी इनको ज्वाइन करती हैं। और यहाँ पर ही 1897 में कैलकाटा में ये रामाकृष्ण मिशन की फाउंडेशन रखते हैं फॉर वेरियस सोशल सर्विसेज और वेरियस अदर पर्पज़ के लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती हैं। आज भी इस मिशंस के बहुत सारे चैरिटी हॉस्पिटल और स्कूल और कॉलेजेस जो हैं वो चल रहे हैं। इसके साथ साथ इसकी जो भी गवर्निंग बॉडी होती थी they all come from the Ramakrishna Math से आती थी, जिसका रामाकृष्ण मठ का मेन काम रिलीजियस फील्ड में हुआ करता था। तो ये दो मिशन के मीडियम से, रामाकृष्ण मिशन और रामाकृष्ण मठ के मीडियम से इन्होंने उस समय जो ह्यूमैनिटी का जो एक, अ, व्यू पॉइंट था उसको और सर्विस के मीडियम से इंडिया में स्प्रेड किया। सेकेंड टाइम swami vivekananda जी 1899 में ये वापस एक बार जो हैं वो वेस्ट के लिए जाते हैं और उस समय इनके साथ सिस्टर निवेदिता जी और स्वामी तुरीयानंद जी इनके साथ होते हैं। और तब एक साल के बाद ये 1900 में ये वापस कैलकाटा में आते हैं और यहीं पर ही अगले दो साल के अंदर ये फाइनली बिरल मठ में सेटल होते हैं और 1902 में ये ग्रेट पर्सनैलिटी हमें हमेशा के लिए छोड़ के चली जाती है। लेकिन इनकी जो सोच थी, जो इनकी इंस्पायरेशन या इनकी मोटिवेशन थी या इनकी जो, अ, जो इनकी प्रेरणा है, वो आज भी हम सभी की लाइफ में जो है एक अटूट हिस्सा बन के आज भी हमारे साथ रहती है। अगर स्वामी जी की हम लिटरेरी कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो इनके द्वारा दो जर्नल की फाउंडेशन रखी गई थी। One was the Prabuddha Bharat in English and Udbodhana in Bengali. इसके अलावा इनके और भी बहुत सारी पब्लिकेशन आई, जैसे कि Sangeet Kalpataru, Karma Yoga, Rajyoga, Vedanta philosophy and address before the graduate philosophical society, lecture from Colombo to Almora, Bhartaman Bharat, my master, Janan Yoga. These are the some of the literary work. कई बार हमारे एग्जाम में इस तरह का लिटरेरी वर्क के ऊपर कोई क्वेश्चन जो है वो पूछ लिए जाते हैं। So that this is, uh, uh, this was the a brief introduction and the biography of the Swami Vivekananda ji. I hope कि ये इनकी जो बायोग्राफी है it will help you to achieve and help and inspire you to achieve your dreams and aspiration. और उसके लिए आपको मेहनत करने के लिए और अपने इरादों में हमेशा डिटरमाइन रहने के लिए हमेशा प्रेरित करती रहेगी। So student, thank you very much and all the best. Thank you.